धर्म, संप्रदाय, जाति, मुसलमान, कहां कहां ले गए कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन इस डिस्कशन को। लेकिन डॉक्टर विक्रम सिंह, मैं आपसे फैक्चुअली इस मुद्दे पर बात करना चाहती हूं। इसलिए बात करना चाहती हूं क्योंकि इस पर दलगत जो राजनीति हो रही है उससे ऊपर उठकर ये प्रधानमंत्री की सुरक्षा का मामला है और ये आगे कभी इस तरह से रिपीट ना हो, क्योंकि इस देश के इतिहास में पहले देश ने ऐसे प्रधानमंत्रियों को ऐसे अटैक्स में खोया है। क्या इसकी गंभीरता और इसकी संजीदगी पॉलिटिकल पार्टीज उसे अंडरमाइन कर रही हैं?
बिल्कुल कर रही है अदिति जी, ये ग्रैंड स्टैंडिंग और ये पॉस्चरिंग ये अत्यंत अशोभनीय है और आपत्तिजनक है। आपके जो सीधे प्रश्न थे उनका उत्तर न दे करके प्रांतवाद और जातिवाद, हमारे विद्वान नेता उनको नमन और प्रणाम करता हूं, क्योंकि नेताओं की बात का उत्तर और तर्क देना मैं उचित नहीं समझता हूं, लेकिन आपके सवालों का जवाब न देकर के प्रांतवाद पे आ जाना और उसके ऊपर इस तरीके की बातें करना, जातिवाद के ऊपर आ जाना, लेकिन आपके सवालों का उत्तर न देना, मैं समझता हूं पूरा देश इस सहमत है कि भारतवाद से ऊपर कोई वाद हो नहीं सकता है। Who lives if India dies and who dies if India lives. अगर भारत सुखी और संपन्न है और जीवित है तो सब जीवित हैं, और अगर भारत या उसके प्रधानमंत्री के ऊपर इस तरह आक्रमण होता है वो प्रत्येक भारतीय के ऊपर होता है। प्रश्न ये है कि जो चूक हुई है उसको माने, स्वीकार करें। गलती जो त्रुटि है ये कोई नहीं कह रहा है किसकी है, लेकिन जो त्रुटि है अब तो सुप्रीम कोर्ट की कमेटी है, उसकी जिम्मेदारी फिक्स होनी चाहिए, दोषियों को दंडित होना चाहिए। और आपने सही कहा अदिति जी, इसकी पुनरावृत्ति ना हो। और ये बिल्कुल साफ है, जैसे दो के पहाड़े में कोई बहुत क्रांतिकारी एल्गोरिथम नहीं आता है, two plus two is equal to four, उतना सीधा जवाब है। लेकिन हम कहां कहां जातिवाद, प्रांतवाद, इधरवाद उधरवाद और दुनिया की बात करेंगे, लेकिन two plus two is equal to four हम नहीं कहेंगे अदिति जी, तो कष्ट इसी बात का है।
विक्रम जी, विक्रम जी, मैं आपसे एक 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 सवाल जिसका जवाब गजेंद्र सांखला नहीं दे पाए हैं, वो सवाल ये है, डीजीपी नहीं गए, चीफ सेक्रेटरी नहीं गए, प्रोटोकॉल आप ज्यादा समझते हैं, आपको ज्यादा अंडरस्टैंडिंग है, ये खाली गाड़ी भेजने का क्या मतलब है?
खाली गाड़ी चलाने का मतलब केवल यही अदिति जी, एक तो अशिष्ट व्यवहार, अनप्रोफेशनल व्यवहार, और तीसरा पुलिस की उपसंस्कृति में कहा जाता है जहां कहीं समस्या हो पहले ही भूमिगत हो जाओ। खासकर ये इसको हुस्न इत्तेफाक कहते हैं कि जहां मालूम है समस्या होने वाली है वहां पर डीजीपी का ना जाना, चीफ सेक्रेटरी का ना जाना और सीएम का ना जाना, ये दो ही बातें इंगित करती हैं। हो सकता है मैं गलत हूं, लेकिन हमारे यहां उस संस्कृति में जो डेढ़ सौ साल की उपसंस्कृति है, अगर कहीं कोई दुर्घटना की संभावना है और महत्वपूर्ण व्यक्ति नहीं पहुंचे हैं, वो उसके लिए प्रिवी थे और उनका ना जाना भी संदेह की सुई उनकी तरफ इंगित कर रही है।
जी। अच्छा, ये जो अभी आपने कहा हुस्ने इत्तेफाक, क्या इसे अंडरग्राउंड होना भी कहते हैं?
जी, इसको कहते हैं भूमिगत हो जाओ, भूमिगत हो जाओ, जिंदा रहोगे दोबारा बन जाओगे, वो पद पा जाओगे। लेकिन अगर कहीं ऊंच नीच हो गई तो फिर न दोबारा, फिर क्या, फिर तो खेल खत्म, पर्दा डाउन हो जाएगा। इसलिए इसी को हुस्न इत्तेफाक कहते हैं। तीनों की प्लेयर्स नदारद।
तो जब ये इन्वेस्टिगेशन होगी, जब ये इन्वेस्टिगेशन होगी सर, कितना बड़ा ये पॉइंट होगा?
आपने सबसे बड़े पॉइंट पे यही कहा कि कहीं ऐसा तो नहीं, मैं गलत हो सकता हूं, हो सकता भगवान करे मैं गलत हूं, आपको कॉन्स्पिरेटर्स तो नहीं है, आपको मालूम था इसीलिए आप नहीं गए उस चीज में जो कि जिस बात की तनख्वाह आप तीनों लेते हैं कि पीएम के आने पे आपके डिफरेंसेस हो सकते हैं, लेकिन आप गए क्यों नहीं? ये न केवल अनप्रोफेशनल है, इम्पोलाइट है, बल्कि अनकॉल्ड फॉर है, तीनों चीजें।